मीठे बच्चे, तुम्हें रुहानी पंडाबन, यात्रा करनी और करानी है। याद ही तुम्हारी यात्रा है, याद करते रहो तो खुशी का पारा चड़े। आज का प्रश्न निराकारी दुनिया में जाते ही कौन से संसकार समाप्थ हो जाते और कौन से संसकार रह जाते हैं उत्तर वहां नौलेज के संसकार समाप्थ हो जाते प्रालब्ध के संसकार रह जाते हैं जिन संसकारों के आधार पर तुम बच्चे सत्युग में प्रालब्ध भोगते हो वहां फिर पढ़ाई का वा पुरुशार्थ का संसकार नहीं रहता है प्रालब्ध मिल गई फिर ज्यानक्त्म हो जाता है आज का गीत रात के राही ठक मत जाना ओम शांती यहां सम्मुख शिव भगवानुवाच है गीता में दिखाते हैं श्रीकृष्ण भगवानुवाच परंतु श्रीकृष्ण तो उस नामरूप से सम्मुख हो न सके यह तो सम्मुख कहते हैं निराकार भगवानुवाच श्रीकृष्ण वाच कहें तो वह साकार हो जाता है जो भी वेजशास्त्र आदी सुनाते हैं वह ऐसे नहीं कहेंगे कि भगवानु वाच क्योंकि वह साधु, संथ, महात्मा आदी सब साकार में बैठे हैं और फिर बाप कहते हैं हे रुहानी राही रुहानी बाप जरूर रुहों को ही कहेंगे कि बच्चे ठक मत जाना यात्रा पर कई ठक जाते हैं तो फिर वापस आ जाते हैं वह है जिस्मानी यात्रा भिन भिन मंदिरों में जिस्मानी तीर्थ यात्रा करने जाते हैं कोई शिव के मंदिर में जाते हैं, वहां सब जिस्मानी चित्र रखे हैं भक्ति मार्ग के यह तो सुप्रीम रूह परम्पिता परमात्मा आत्माओं को कहते हैं कि हे बच्चे अब मुझ एक के साथ बुद्धी का योग लगाओ और ज्यान भी देते हैं तीर्थों पर जाते हैं तो वहां भी ब्राह्मन लोग बैठे हैं, कथा कीर्टन करते हैं तुम्हारी तो एक ही सत्य नारायन की कथा है, नर से नारायन बनने की तुम जानते हो पहले स्वीट होम में जाएंगे, फिर विश्नुपुरी में आएंगे इस समय तुम हो ब्राह्मा पुरी में, इसको पियरघर कहा जाता है तुमको जेवर आदी कुछ नहीं है, क्योंकि तुम पियरघर में हो तुम जानते हो ससुरघर में हमको अपार सुख मिलने हैं यहां कलियूगी ससुरघर में तो अपार दुख हैं तुमको तो जाना है उस पार सुखधाम में यहां से ट्रांसफर होना है बाप सभी को नयनों पर बिठा कर ले जाते हैं दिखाते हैं ना श्री कृष्ण का बाप उनको टोकरी में बिठा कर उस पार ले गया तो वहाँ यह सब पियरघर, ससुरघर की बाते भूल जाएंगी वह है निराकारी पियरघर, वहाँ यह नौलेज भूल जाती है नौलेज के संसकार निकल जाते हैं, बाकी प्रालब्ध के संसकार रह जाते हैं फिर तुम बच्चों को प्रालब्ध ही ध्यान में रहती है। प्रालब्ध अनुसार जाकर सुख के जन्म लेंगे। सुखधाम जाना है। प्रालब्ध मिल गई फिर ज्यान खत्म। तुम जानते हो प्रालब्ध में हमारी फिर वही एक्ट चलेगी। तुम्हारे संसकार ही प्रालब्ध के हो जाएंगे। अभी हैं पुरूशार्थ के संस्कार। ऐसे नहीं कि पुरूशार्थ और प्रालब्ध दोनों संस्कार वहां रहेंगे। पर बड़े धूमधाम से जाते हैं, जुंड के जुंड खास अमरनाथ पर बहुत धूमधाम से जाते हैं। याद मुख्य है, बच्चे याद करते रहें तो खुशी का पारा चड़ा रहे, साथ में औरों को भी यात्रा पर ले जाना है। पहले फले शिव का मंदिर बनेगा। वह भी पहले घर में सोमनाथ का मंदिर बनाते हैं, तो फिर कहा जाने की दरकार नहीं रहती। यह मंदिर आदी बाद में बनते हैं, समय लगता है। आहिस्ते आहिस्ते नए शास्तर, नए चित्र, नए मंदिर आदी बनते रहते। ताइम लगता है क्योंकी पढ़ने वाले भी चाहिए न। मठ आदी जब वृद्धी को पाएंगे, फिर विचार होगा शास्तर बनाएं। तो इतने तीर्थस्थान बने, मंदिर बने, चित्र बने, ताइम लगता है न। भल कहा जाता है कि भक्ती मार्ग द्वापर से शुरू होता है, परंतु टाइम तो लगता है न। फिर कलाएं कमती होती जाएंगी। पहले अव्यभिचारी भक्ती, फिर व्यभिचारी भक्ती हो जाती है। यह सब बातें अच्छी रीती चित्रों पर सिध कर बताई जाती हैं। समझाने वालों की बुद्धी में यही चलता रहेगा कि ऐसे ऐसे चित्र बनाएं, यह समझाएं। सब की बुद्धी में नहीं चलेगा। नंबरवार है न। कोई की बुद्धी बिलकुल चलती नहीं, वह फिर पद भी ऐसे पाएंगे। मालूम पर जाता है यह क्या बनेंगे। जितना आगे चलेंगे तुम समझते जाएंगे। जब लडाई आदी लगेगी फिर प्रैक्टिकल देख लेंगे। फिर बहुत पच्ताएंगे। उस समय पढ़ाई तो हो न सके। लडाई के समय त्राहित्रा ही होती रहेगी, सुन नहीं सकेंगे। पता नहीं क्या हो जाएगा। पार्टीशन हुआ तो क्या हो गया, देखाना। यह विनाश का समय बहुत कड़ा है। हाँ, बाकी साक्षातकार आदी बहुत होंगे, जिससे जान जाएंगे कि यह कितना पढ़ा है। बहुत पच्ताएंगे भी और साक्षातकार होंगे, देखो तुमने पढ़ाई छोर दी तब यह हाल हुआ है। धर्मराज साक्षातकार कराने सिवाए सजाये कैसे देंगे? सब साक्षातकार कराएंगे फिर उस समय कर कुछ नहीं सकेंगे कहेंगे हाई तक्दीर तक्दीर का समय तो गया तो बाप कहते हैं क्यों नहीं अभी पुरुशार्थ करते हूं सर्विस से ही दिल पर चड़ेंगे बाप कहेंगे यह बच्चे अच्छी सर्विस करते हैं मिलेटरी का कोई मरता है तो उनके मित्र संबंधियों आधी को भी इनाम देते हैं यहां तुमको इनाम देने वाला है बेहत का बाप बाप से भविश्य 21 जन्मों के लिए इनाम मिलता है यह तो हरेक को अपनी दिल पर हाथ रख पूछना है कि मैं कितना पढ़ता हूँ धार्णा नहीं होती तो गोया तकदीर में नहीं है कहेंगे कर्म ही ऐसे फूटे हुए है बहुत खराब कर्म करने वाले कुछ उठा नहीं सकते है बाप समझाते हैं मीठे बच्चे तुम्हें इस रुहानी यात्रा पर अपने साथियों को भी ले जाना है फ्रजह है हरेक को यह यात्रा की बात बताना बोलो हमारी यह रुहानी यात्रा है वह है जिस्मानी दिखाते हैं रंगून की तरफ एक चमचम तलाव है जहां सनान करने से परी बन जाते हैं लेकिन वह परी आदी तो बनते नहीं यह है ज्ञान सनान करने की बात जिससे फिर तुम बहिष्ट की बीबी बन जाते हो और ज्ञानयोग बल से वैकुंठ में आना जाना तो तुम्हारे लिए कॉमन बात है और ही तुमको रोका जाता है घड़ी-घड़ी ध्यान में नहीं जाओ आदत पड़ जाएगी तो यह ज्ञान मानसरोवर है परमपिता परमात्मा आकर इस मनुष्यतन द्वारा ज्ञान सुनाते हैं इसलिए इनको मानसरोवर कहा जाता है मानसरोवर अक्षर सागर से निकला है ज्ञान सागर में ज्ञान सनान करना तो बहुत अच्छा है बहिष्ट की बीबी को महारानी कहा जाता है बाप कहेंगे तुम भी बहिष्ट के मालिक बनू बच्चों पर लव रहता है हर एक पर रहम पड़ता है साधों पर भी रहम आता है यह तो गीता में लिखा हुआ है कि साधों का भी उद्धार करते है उद्धार होता है ज्ञान योग से तुम बच्चों में समझाने की बड़ी फुर्ती चाहिए बोलो तुम और तो सब जानते हो लेकिन छाच जानते हो बाकी मक्षन खिलाने वाले को तुम जानते ही नहीं हो बाप कितना अच्छी रीती समझाते हैं परंतु किसकी बुद्धी में भी बैठेना बाप को जानने से मनुष्य हीरे जैसा बनते हैं न जानने से मनुष्य कौडी मिसल बिलकुल पतित हैं बाप को जानने से ही पावन बनते हैं पतित दुनिया में कोई पावन हो न सके तो जो महारती बच्चे हैं, वह अच्छी रीती समझा सकेंगे कितने धेर ब्रह्मा कुमार कुमारिया है प्रजापिता ब्रह्मा नाम भी मशूर है प्रजापिता ब्रह्मा के यह हैं मुख्वनशावली ब्रह्मा को ही एक सौ भुजा, एक हजार भुजा दिखाते हैं यह भी समझाया जाता है इतनी भुजाएं तो हो नहीं सकती बाकी ब्रह्मा तो बहुत बचडे वाला है ब्रह्मा फिर किसका बच्चा? इनका तो बाप है ना? ब्रह्मा है शिव बाबा का बच्चा, इनका और कौन बाप हो सकता? मनुष्य तो कोई हो नहीं सकता ब्रह्मा, विश्नु, शंकर गाये जाते हैं सुक्ष मवतन के, वह तो यहां आ न सकें प्रजापिता ब्रह्मा तो जरूर यहां होगा ना, सुक्ष मवतन में तो प्रजा नहीं रचेंगे तो परमपिता परमात्मा आकर इस ब्रह्मा मुख द्वारा शक्ती सेना रचते हैं पहले फले परिचय देना है, हम ब्रह्मा मुख वनशावली हैं तुम भी ब्रह्मा के बच्चे हो ना, प्रजापिता ब्रह्मा है सबका बाथ, फिर उनसे और बिरादरिया निकलती है, नाम बदलते जाते हैं. अब तुम ब्राह्मन हो, प्रैक्टिकल में देखो प्रजापिता ब्रह्मा की कितनी ओलाद हैं. जरूर आुलाद को वर्सा मिलता होगा ब्रम्मा के पास तो कोई प्रापर्टी है नहीं प्रापर्टी है शिव बाबा के पास ब्रम्मा वल्द शिव बेहत के बाप से ही वर्सा मिलता है ब्रम्मा द्वारा शिव बाबा बैठ पढ़ाते हैं हमको दादे का वर्सा मिलता है बाबा समझाते तो बहुत हैं, परन्तु योग नहीं काइदे पर नहीं चलते तो बाप भी क्या करे बाप कहते हैं इनकी तकदीर अगर बाबा से पूछें तो बाबा बता सकते हैं इस हालत में तुम्हारा क्या पध होगा दिल भी गवाही देता है, मैं कितनी सर्विस करता हूँ श्रीमत पर कहा तक चलता हूँ श्रीमत कहती है मनमनाभव सबको बाप और वर्से का परिचय देते रहते हैं घिंडोरा भी पीटते रहते हैं बाबा इशारा देते रहते हैं तुम्हें गवर्मिंट को भी समझाना है जो वह भी समझे बरोबर भारत की ताकत ही चली गई है परम्पिता परमात्मा सर्वशक्तिमान से योग ही नहीं है इनसे तुम योग लगाते हो तो एकदम विश्व के मालिक बनते हो माया पर भी तुम जीत पहनते हो ग्रिहस्त व्यवहार में रहते माया पर जीत पानी है हमारा मददगार बाप है कितना समझाया जाता है धारना करनी चाहिए बाबा ने समझाया है धन दिये धन ना खुटे सर्विस करेंगे तब बाबा की दिल पर चड़ सकेंगे नहीं तो इंपासिबुल है इसका मतलब यह नहीं कि बाबा प्यार नहीं करते बाबा प्यार सर्विस एबुल को करेंगे मेहंत करनी चाहिए सबको यात्रा लायक बनाते हैं मनमना भव यह है रुहानी यात्रा मुझे याद करो तो तुम मेरे पास पहुँच जाएंगे शिवपुरी में आकर फिर विश्णुपुरी में चले जाएंगे यह बातें सिर्फ तुम बच्चे जानते हो कोई और मनमना भव का अर्थ समझते नहीं पढ़ते तो बहुत है बाप महा मंत्र देते हैं मुझे याद करो तो तुम विकरमाजीत बन जाएंगे अच्छा मीठे मीठे सिकील धे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मार्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते धारना के लिए मुख्यसार पहला प्वाइंट ज्यान सनान करना है प्यार से सर्विस कर बाप के दिलतक्त पर बैठना है पुरुशार्थ के समय में अलबेला नहीं बनना है दूसरा प्वाइंट बाप की पलकों पर बैठ कलियोगी दुखधाम से सुखधाम चलना है इसलिए अपना सब कुछ ट्रांसफर कर देना है आज का वर्दान जीवन में दिव्यगुनों के फूलों की फुलवाडी द्वारा खुशाली का अनुभव करने वाले एवर हैप्टी भव सदा खुशाल अर्थात भरपूर संपन्न पहले कांटों के जंगल में जीवन थी अभी फूलों की खुशाली में आ गए सदा जीवन में दिव्यगुनों के फूलों की फुलवाडी लगी हुई है इसलिए जो भी आपके संपर्क में आएगा उसे दिव्यगुनों के फूलों की खुशबू आती रहेगी और खुशाली देख करके खुश होंगे शक्ती का अनुभव करेंगे खुशाली औरों को भी शक्तिशाली बनाती और खुशी में लाती है इसलिए आप कहते हो कि हम एवर हैट पी है आज का स्लोगन मास्तर सरवाशक्तिमान वह हैं जो माया के बुद्बुदों से डरने के बजाएं उनसे खेलने वाले हैं